नमस्कार एवरीवन, मैं ujjval Segar आप सभी लोग का एक बार फिर से अपने वीडियो पे स्वागत करते हैं। और आज किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं इसका अंदाजा तो आप सभी लोग को लग ही गया होगा वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख करके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मिलते हैं उस वीडियो में और देखते हैं अपना पटना bn College का अंदर का माहौल किस तरह का है। तो चलिए वीडियो पर चलते हैं। तो हम आ चुके हैं गेट नंबर 4 जो कि BN college का सबसे लास्ट गेट है। वहाँ से हम शुरू कर रहे हैं और अपना BN college का 1 नंबर गेट तक पहुंचेंगे। और 1 नंबर गेट जो अशोक राजपथ के साइड से हमें देखने को मिलती है, जैसा कि वीडियो का स्टार्टिंग में आप लोगों को दिखाया हुआ है, गेट नंबर 1 है अपना BN college का। तो यहाँ का जो नज़ारा है वो आप सभी लोग देख ही रहे हैं, किस तरह का माहौल है। बहुत अच्छा अंदर में बन चुका है। अब पहले BN college में जो भी था वो उसका हमें पता नहीं, लेकिन 2019 से हम देखते आ रहे हैं। 2019 के बाद से बहुत ही डेवलप हुआ है इस कॉलेज में। यहाँ पे देख रहे हैं कितना मतलब अंदर आने पे लगता है कि हाँ कॉलेज में एंट्री किए हैं हम सभी लोग। देख सकते हैं कितना अच्छा माहौल है। और ये जो सामने का इलाका है झलक रहा है आप लोगों के लिए, तो ये एक्चुअली में अपना BN college का ग्राउंड है अंदर में। और ये जो गार्डन छोटा सा बना हुआ है, यहाँ पे बच्चे लोग बैठ के देख सकते हैं, लड़के लोग बैठे हुए हैं और बहुत कुछ इस कॉलेज में। और यहाँ एक डॉग भी आराम से सोया हुआ है छावड़ में। लेकिन पेड़ वेड़ रहता है जी तो बहुत अच्छा काम लगता है, मतलब कोई भी गर्मी के दिन में पेड़ के नीचे बैठ के थोड़ा सा हवा खा सकते हैं। यहाँ ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड मतलब पहले उतना बना हुआ नहीं था अच्छा से, लेकिन ये ग्राउंड शायद कंफर्म नहीं है, लेकिन 2020 में ये ग्राउंड अच्छी तरह से निर्माण हुई। और यहाँ जो देख रहे हैं ये बोटनी का पीछे का इलाका है और ये सामने अपना जूलॉजी का जो बिल्डिंग है वो जूलॉजी का बिल्डिंग है। और ये सामने ये झलक रहा है, ये लाइब्रेरी लिखा हुआ है ही है, आप सभी के लाइब्रेरी है यहाँ पे अपना। और ये ग्राउंड है, दरअसल देख सकते हैं ग्राउंड का मतलब एक अच्छा तरह से इस ग्राउंड को बनाया गया है, घेरा गया इस ग्राउंड को, नहीं तो पहले इधर उधर पूरा खुला हुआ था और इस तरह का मतलब ग्राउंड भी पिच भी सही से नहीं था। तो इसमें बहुत सारा काम किया गया अपना कॉलेज के तरफ से। और इधर आपको लेके चल रहे हैं, ये छोटा सा है अपना स्पोर्ट्स सिक्योरिटी। और आगे वो साइड में आपको लेके चल रहे हैं अभी आपके लिए। और यहाँ पे जो क्या कैंटीन का व्यवस्था किया गया है इस कॉलेज में। और कैंटीन तो अभी बंद है, लेकिन खुला हुआ है आज, मतलब आज बंद है पता नहीं क्यों। और यहाँ पे बहुत सारे <laughs> टॉमी सब सोया हुआ है, जैसा कि आप सभी लोग देख ही रहे हैं।
इस कॉलेज का इतिहास तो वैसे बहुत लंबा है यार, कब देखिए आप सभी लोग, मतलब बहुत अच्छा नज़ारा है यार यहाँ का, नो डाउट उसमें। ये ग्राउंड जो है, ग्राउंड के बारे में यहाँ पे सामने आप उसको देख रहे हैं, वहाँ पे जो गेम वेम वगैरह खेल उल होता है, तो वहाँ से आप मतलब जो सीनियर सब आते हैं गाइड करने के लिए और मार्क्स तार्क्स देते हैं, वो सभी लोग बैठते हैं वहाँ पे, ट्रॉफी वगैरह वहीं सामने में रखाती है। तो चलिए आपको गेट नंबर 1 के तरफ लेके चल रहे हैं। गेट नंबर 1 के तरफ ले जाने से पहले बीच में जो भी गेम प्ले हो रहा है वो देख लीजिए। ये तो एक ग्राउंड हो गया है, मतलब बैट बॉल के लिए या फिर क्या फुटबॉल के लिए। और इधर का जो है, इधर सामने से जाते हैं वो BBA के साइड में हम सब निकल जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम सब देखेंगे अपना जो क्या कहते हैं ग्रेजुएशन के लिए सामने का जो बिल्डिंग है उसी में सारा व्यवस्था है। ये सामने वाला बिल्डिंग जो झलक रही है, और यहाँ पे जो देख सकते हैं मतलब बहुत अच्छा नज़ारा है। और आज थोड़े से स्टूडेंट्स सब भी कम आए हैं और अंदर में एग्ज़ाम भी चल रही है। आज शायद पीजी का एग्ज़ाम चल रहा है, क्या क्या चीज़ का पता नहीं, लेकिन एग्ज़ाम चल रही है। ऊपर आपको दिखाएंगे, पीजी का ही होगा। और यहाँ पे से बगल में आपको दिखा रहे हैं ये जो ये एरिया है अपना सामने में Bihar National College. ये बिल्डिंग है जो सब शायद सबसे पुरानी हमें लगी थी है, क्योंकि बहुत बड़ा बड़ा रूम है वगैरह वगैरह, अच्छा सारा है और पुराना फैकल्टी से बना हुआ है। और ये जो ये देख रहे हैं ये ग्राउंड है, ये स्पेशल मतलब क्या वॉलीबॉल तो ना भाई, वॉलीबॉल के लिए है लगा हुआ, कहीं नहीं लगा हुआ है नेट वगैरह। हाँ वॉलीबॉल भी शायद इसी में खेलेगा सभी कोई लोग, ऐसा तो अभी लोग खेल ही रहे हैं बास्केटबॉल, वॉलीबॉल भी उसी में खेलते होंगे, पता नहीं। ऐसा तो कुछ उधर देखे तो लगा नहीं। और ये अपना जो है ये बिल्डिंग है, यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा माहौल है, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। ये जो बीच का ग्राउंड है यहाँ पे देख रहे हैं हम, मतलब खोज रहे हैं इसमें वॉलीबॉल आखिर है कहाँ पे। अच्छा लगता है वॉलीबॉल खेलने में ना जी। मेरे गांव में भी वॉलीबॉल के लिए एक छोटा सा मतलब क्या बोलते हैं उसको, टूर्नामेंट कराया जा रहा है हमारे गांव में। आपको पता होगा बाढ़ मलाही काली स्थान, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। तो वहाँ पे भी वॉलीबॉल का एक छोटा सा टूर्नामेंट करा रहे हैं हमारे बड़े जो भी भाई वाई हैं वहाँ पे, वो सभी लोग मिलके। और ये BBA के साइड में देख सकते हैं थोड़ी भीड़ है, हमारे सीनियर लोग यहाँ से स्टूडेंट सब हैं, तो शायद फर्स्ट ईयर का क्लास करने आए हैं या फिर पता नहीं, ये तो हमें।
और मतलब ये जो डिपार्टमेंट ऑफ ज्योग्राफी, इधर ज्योग्राफी का डिपार्टमेंट है। और ये जो सामने निकल रहे हैं वो उधर भी हम चलते हैं, उधर भी लेके चलेंगे आपको। तब तक एंजॉय करिए वीडियो को, देखिए आप ही किस तरह का माहौल है। ये जो सामने से गेट देख रहे हैं, दरअसल ये अशोक राजपथ के तरफ से निकलती है। ये गेट नंबर 1 हुआ उस साइड में, लेकिन उससे उधर जाने से पहले अंदर भी देखते हैं आप सभी लोगों के लिए। और ये जो सामने में फिर झलक रहा है, ये गार्डन पर देखिए, गार्डन ये कितना मतलब बहुत अच्छा गार्डन है बना हुआ, ग्राउंड छोटा सा हरा भरा एकदम घासों से। और ये जो पेड़ देख रहे हैं ये सिंदूर का पेड़ हुआ, तो देख सकते हैं सिंदूर का पेड़ किस तरह का फल, अगर आप नहीं देखे हैं ना सिंदूर का, जिसे सिंदूर निकलती है वो सिंदूर इसमें है, भरा हुआ रहता है। इसे फाड़िएगा तो सिंदूर मिलेगा। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो एक पीस मैं तोड़ के आप लोगों को दिखाऊंगा कोई नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊंगा, तो देख सकते हैं पूरा ये सिंदूर का फर है। और मैं इधर से जाता हूँ अंदर, इधर मेरा डिपार्टमेंट हुआ खुद का। इधर सारा डिपार्टमेंट, अगर आप ग्रेजुएशन अंडर ग्रेजुएशन में है तो इस इधर ही साइड सबको मिला। यहाँ पे कुछ दोस्त मेरे डिपार्टमेंट के दोस्त हैं, हाई बोल रहे हैं, और मतलब बहुत अच्छे लोग हैं इसमें, नो डाउट। तो आइए एक सेल्फी भी ले ही लेते हैं। चलिए ये सेल्फी क्लिक। और यहाँ पे मतलब जो डिपार्टमेंट है, जो देख सकते हैं डिपार्टमेंट का नाम ऊपर में बोर्ड पे लिखा हुआ है, सारे डिपार्टमेंट का नाम भी लिखा हुआ है यहीं पे। अगर इसमें बात की जाए पढ़ाई की, तो पढ़ाई बेसिकली अच्छी मिल जाती है दोनों में, आर्ट्स और साइंस दोनों चीज़ का पढ़ाई अच्छा मिल जाता है। और यहाँ पे नेक के टीम के तरफ से दिया गया है B+ इस बार, तो बहुत अच्छी रैंक दी गई है। B+ भी कोई ख़राब रैंक नहीं है कॉलेज के लिए। एक बार तो समय था कि इस कॉलेज का रैंक भी मतलब मान्यता तक रद्द करने की बात चल रही थी। और दरअसल ये कॉलेज की बात करें तो ये कॉलेज के ही स्टूडेंट रह चुके हैं अपने लालू प्रसाद यादव।
और बात करें इस कॉलेज की स्थापना की तो 1889 में ही इस कॉलेज की स्थापना हो चुकी थी और उस समय हाई स्कूल के तरह मान्यता मिली थी इस कॉलेज को। और उस समय पता नहीं था कि ये कॉलेज इतना आगे तक जाएगा। Patna University के अंदर अभी यह कॉलेज आती है, आप सभी कोई को पता ही होगा, लेकिन नहीं भी पता है तो मैं बता दिया। और इधर गार्डन में सफाई का काम जारी है। और ये साइड आप सभी लोग देख सकते हैं, ये अपना मतलब जो पीछे का एरिया है पीछे में। और अब मैं आप सभी लोगों को पीछे आगे लेके चलता हूँ जहाँ पे ग्राउंड है। ये अपना स्पोर्ट्स का एनुअल हुआ था 24, 25, 26 2022 को फरवरी में ही। तो यहाँ पे लोग बैठ के अपना जजमेंट दिए थे। और यहाँ से देख सकते हैं किस तरह का माहौल है, बहुत अच्छा नज़ारा है। जितना हो सका अपना कैमरा में आप सभी को के लिए रिकॉर्ड किया हूँ और आप सभी के लिए लाया इस कैमरा में। तो अगर आप सभी लोगों का सपोर्ट रहा तो प्लीज़ यार एक लाइक तो बनता है, इतना मतलब मेहनत बहुत किए हैं इस वीडियो में, तो आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर भी ज़रूर करिए यार। और मैं एक चीज़ आपको और दिखाता हूँ, तो देखिए ये मैप, ये पूरा मैप रहा अपना, मतलब जो BN college के अंदर के है। गंगा रिवर उस साइड में पीछे पड़ती है। ये गंगा के तट पे ही बसा, मतलब पूरा ये गंगा के तट पे कॉलेज है। और ये इधर मतलब इनका नाम मैं पढ़ नहीं पाया, वहाँ पे गया नहीं हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपको गेट नंबर 1 के तरफ लेके चलने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। <laughs> तो अगर आप वीडियो पूरा फुल देखेंगे तो भी पता चलेगा ना कि मतलब पूरा कॉलेज का नज़ारा क्या है। यहाँ पे काउंटर से अभी बी पार्ट थर्ड में एडमिशन के लिए फॉर्म सभी बच्चे लोग ले रहे हैं। यहाँ पे सभी लोग देख सकते हैं बात वगैरह अपना अपना कर रहे हैं, किस तरह से एडमिशन कराना है किस तरह से नहीं। तो अभी मैं लेके चलता हूँ आप सभी लोगों को सेमिनार हॉल के साइड। ऊपर में तो शायद लॉक भी होगा, तो चलिए देखते हैं। लॉक भी रहना चाहिए, ऊपर में लॉक होगा मेरे को लग रहा है, क्योंकि एग्जाम चल रहा है, देख सकते हैं। चलिए अभी तो सीढ़ी पार करें, वो लड़का का कोई कुछ काम होगा तो सीढ़ी पे मतलब मुझसे पूछ रहा था किस तरह का है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं सही बोला था ना कि एग्ज़ाम चल रहा है। यहाँ गर्ल्स बॉयज़ का बैग दोनों साइड में रखा हुआ है। बहुत सारा मतलब यहाँ पे स्टूडेंट लोग ऊपर में बहुत सारे बैठते हैं। उधर सेमिनार हॉल है। ये सर उस लड़का को बोल रहे हैं, ये लड़का को बोल रहे हैं क्या काम है, जाओ यहाँ से नीचे जाओ। अगर आप लोगों को इस वीडियो में ये बोर्ड को पढ़ना है तो पुश करके पढ़ सकते हैं, नो डाउट उसमें। और एक बात और गाइस, आप सभी लोगों को अब मैं लेके चल रहा हूँ गेट नंबर 1 के तरफ। यहाँ से सीधे नीचे गेट नंबर 1 के साइड निकलेंगे, जो कि अशोक राजपथ के साइड से अपनी गेट ये रोड निकलती है। यहाँ पे देख सकते ये पार्किंग एरिया हो गया।
और ये गेट नंबर 2 है और ये जो सामने है गेट नंबर 1 BN college का। और ये जो सारा पार्किंग का एरिया है इधर देख सकते हैं। और सामने में डीन ऑफिस है और ये जो अपने लेफ्ट में है ऑफिस, यहाँ भी अब अंदर आपको दिखाते हैं। यहाँ से आप सभी लोगों को एडमिशन अगर इस कॉलेज में लेना है तो सारा डॉक्यूमेंट यहीं पे जमा करना होता है और यहीं से आप लोगों को एडमिशन होता है। ये ही ऑफिस है मेन वाला। और एक बात और गाइस, अगर इस वीडियो में आप लोगों को लगता है कि मैंने कहीं कुछ गलती किया है तो प्लीज़ ज़रा अपने कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें, क्योंकि आपका सजेशन ही हमें आगे तक ले जाएगी। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि किस तरह का मैंने गलती कहाँ पर किया। और भी बहुत कुछ इस कॉलेज में है तो मैं उस चीज़ को मतलब यहाँ अपना छोटा सा कैमरा में दिखा नहीं पाया। और सेमिनार हॉल तो जो कि मैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दिखा ही नहीं पाया आप लोगों के लिए। तो प्लीज़ यार, इतना लंबा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया, बहुत मेहनत किया इस वीडियो के लिए, तो लाइक तो ज़रूर कीजिए गाइस और शेयर भी ज़रूर करिए।
तो प्लीज़ यार आप लोग बताइए मैंने कहाँ गलती किया है, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं कि मतलब पीछे में कुछ भी बोलेंगे लेकिन कमेंट बॉक्स में आके बोलेंगे नहीं अपना बात। तो ऐसे लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि ये सारा कमेंट बॉक्स में यहाँ पड़ा हुआ है। यूट्यूब का बात प्लीज़ यूट्यूब पे ही किया जाए तो अच्छा रहे। तो मिलते हैं गाइस एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट लेवल के कंटेंट के साथ। और इसी के साथ मैं इस वीडियो को बंद करता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। एंजॉय करिए इस वीडियो का, शेयर भी दबा के करिए।